And welcome to all on my YouTube channel learning with me. So आज के इस वीडियो में हम लोग जो है वो कुछ क्वेश्चंस हैं आपके द्वारा जो बार बार मेरे से पूछे जा रहे हैं, उन क्वेश्चंस के आंसर मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को दे रही हूँ। हालांकि मैं इन क्वेश्चंस के आंसर आपको पहले भी दे चुकी हूँ, लेकिन शायद से कुछ नए जो नए स्टूडेंट्स हैं वो हैं जो बार बार ये क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, चाहे मेल के थ्रू पूछ रहे हैं, चाहे इंस्टा पे मुझे मैसेज करके पूछ रहे हैं। तो एक एक रिप्लाई करके देने के बजाय मैंने सोचा कि मैं एक वीडियो ही बना देती हूँ ताकि आप लोगों को ये चीज़ क्लैरिफाई हो सके कि जो आपके क्वेश्चंस हैं वो क्या क्या हैं, ठीक है, और क्या क्या उसके जो है वो आंसर्स हैं मेरी तरफ से। सो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड स्पेशली सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को अगर आप लोग जो है वो साइकोलॉजी की स्टडी करना चाहते हैं hptet के लिए तो, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, B Ed third semester students are valid for hptet commission और नॉट, ठीक है। तो बी एड थर्ड सेमेस्टर के जो स्टूडेंट होते हैं या कोई भी सेकेंड ईयर में, चाहे डी एल एड वाला भी बच्चा है वो सेकेंड ईयर में, तो वो वैलिड हैं आपके hptet के लिए, ठीक है। वो वैलिड रहेंगे hptet के लिए, मतलब अगर उनका क्वालिफाई होता है तो उनका hptet जो है वो वैलिड माना जाएगा आगे, ठीक है। कि बी एड थर्ड सेमेस्टर में आप लोग जो है वो hptet को क्लियर करते हो तो वो hptet आपका वैलिड माना जाएगा, ठीक है। बात करते हैं अब कमीशन की। तो देखिए कमीशन में क्या होता है, फिफ्टीन मार्क्स जो है वो आपके सर्टिफिकेट्स के आपको दिए जाते हैं, ठीक है। जो भी आपके सर्टिफिकेट होते हैं उसको उसके हिसाब से आपको फिफ्टीन मार्क्स मिलते हैं। तो उसमें जो आपकी बीएड की डिग्री होती है, ठीक है, उसके भी आपको मार्क्स दिए जाते हैं। तो कमीशन के लिए ये टर्म है कि आपके पास जो है वो बीएड की डिग्री होनी चाहिए। अगर आप क्लियर कर जाते हो कमीशन, आप कमीशन फिल करते हो, अगर क्लियर कर जाते हो तो उस समय आपके पास बीएड की डिग्री होनी चाहिए जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाओ, ठीक है। तो आपके पास बीएड की डिग्री होनी चाहिए। अगर आपके पास बीएड की डिग्री है तो आपको उसके मार्क्स जो हैं वो मिल जाएंगे। अगर आपके पास बीएड की डिग्री क्लियर नहीं है आपकी तो आपको कमीशन के लिए वैलिड नहीं माना जाएगा। नेक्स्ट है passing marks for the hptet, ठीक है। पासिंग मार्क्स कितने होते हैं hptet के लिए, तो जनरल कैटेगरी की मैं बात करूँ तो सिक्सटी परसेंट मतलब नाइन्टी मार्क्स। कैटेगरी की बात करूँ तो फिफ्टी फाइव परसेंट मतलब एटी टू मार्क्स, ठीक है। कैटेगरी में S T, S C, O B C और फिजिकल हैंडीकैप, ठीक है, ये आएंगे आपके कैटेगरी में, ठीक है। इनके होंगे आपके एटी टू मार्क्स, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं, next hptet syllabus will change और नॉट। तो ये टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के लिए क्वेश्चन है कि आपका hptet का सिलेबस चेंज होगा या नहीं। बहुत बार बहुत से कुछ बच्चों ने ये क्वेश्चन पूछा है। तो देखिए अभी तक स्टिल जो है वो एचपी बोर्ड की तरफ से ऐसी कोई नोटिफिकेशन नहीं आई है कि सिलेबस चेंज होगा। तो अगर ऐसी कोई नोटिफिकेशन आती है तो डेफिनेटली चेंज होगा, लेकिन स्टिल अभी तक ऐसी कोई नोटिफिकेशन नहीं है, तो इसका मुझे कोई आइडिया नहीं है कि चेंज होगा सिलेबस या फिर नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट है Is this TET is valid for life time? तो देखिए ये टेट जो है वो आपका वैलिड नहीं है फ़िलहाल के लिए लाइफ टाइम के लिए। इसका रीज़न क्या है, भले ही एन सी टी ई ने जो है वो आपकी नई गाइडलाइंस दी है, नई गाइडलाइंस के अकॉर्डिंगली जो है वो आपका अगर कोई भी टेट होता है, सी टेट है, एच पी टेट है, मतलब स्टेट का है, सेंटर का टेट है, तो आपका लाइफ टाइम तक वैलिड रहेगा। लेकिन इसके लिए जो है वो आपको अभी तक हमारी जो स्टेट गवर्नमेंट है, एच पी स्टेट गवर्नमेंट है, ठीक है, उसने अभी तक इस चीज़ को अप्रूवल नहीं दिया। मतलब उनकी उस जो गाइडलाइंस दी गई है एन सी टी की, उन्होंने इस चीज़ को अभी अप्रूव नहीं किया है। अ, दो हफ्ते पहले शायद से एक न्यूज़पेपर पे आया था कि स्टेट गवर्नमेंट जो है वो इसके ऊपर कुछ बिल बना रही है। अगर वो बिल पास होता है तो होपफुली जो है वो आपका H P TET life time के लिए वैलिड कर दिया जाएगा। लेकिन अभी तक जो है वो ऐसी कोई मतलब गाइडलाइंस जो को है उनको एच पी टेट मतलब एच पी स्टेट गवर्नमेंट ने जो है वो आपके एक्सेप्ट नहीं किया है। तो आपका अभी तक आप सिर्फ इसे सेवन इयर्स ही मान के चलो, ठीक है। तो अभी तक का सेवन इयर्स का रहेगा। नेक्स्ट है when I, when I start batch for H P TET. तो देखिए मैं स्पेशली कोई बैचेस नहीं लेती हूँ एच पी टेट के लिए, ठीक है। और हाँ, मैंने दो बैच को पढ़ाया अभी, ऑनलाइन पढ़ाया। और दो बैच को क्यों पढ़ाया उसका रीज़न क्या था आपको पता है, मैं कोचिंग सेंटर में पढ़ाती हूँ, ठीक है। तो एकदम से जब लॉकडाउन हुआ, coaching centre all these things एकदम से क्लोज़ होगी। क्लोज़ होने की वजह से क्या हुआ, जो मेरे स्टूडेंट्स थे वो सफ़र कर रहे थे, ठीक है। तो उन स्टूडेंट्स को, आ, कुछ स्टूडेंट्स मेरे ऐसे भी थे जो शायद से आ, मतलब पे इतना पे नहीं कर सकते थे, आ, जो आपका कोचिंग सेंटर रहता उनको इतना पे नहीं कर सकते थे। और कुछ ऐसे थे जो मतलब पॉसिबल नहीं था उनके लिए कि सिर्फ एक सब्जेक्ट के लिए वो इतनी फ़ीस पे करें। तो इसलिए मैंने उनके लिए एक बैच स्टार्ट किया था जिसमें मैं उनको ऑनलाइन पढ़ाती थी, ठीक है। और दो बैचेस थे मेरे पास, तो मैंने वो कंप्लीट किए अपने। तो उन दो बैचेस में सिर्फ सी डी पी पढ़ते थे बच्चे मेरे साथ। इसके अलावा मैं उनको जो है वो थोड़ा बहुत जनरल का भी पढ़ा देती थी, हिमाचल का जीके का भी पढ़ा देती थी, ठीक है। जो मेरे से हो सकता था वो मैं पढ़ा देती थी उनको। और कोई स्पेशल बैच, तो स्पेशल बैच मैं नहीं पढ़ाती हूँ कि हाँ स्पेशली अगर मैं फ़ीस रखी, क्योंकि कुछ बच्चे मेरे से फ़ीस का भी पूछ रहे हैं कि मैम आप अपनी फ़ीस लेते हो एच पी टेट के लिए। तो मेरा यही है, अगर कोई मेरे साथ जुड़ना चाहता है तो आप मुझे टेलीग्राम में फॉलो कीजिए, मैं टेलीग्राम का लिंक दे दूँगी आपको, ठीक है। वहाँ ज्वाइन कीजिए। नोट्स चाहिए आपको साइकोलॉजी के, मैं दे दूँगी, चाहे हिंदी में चाहिए चाहे इंग्लिश में चाहिए, दोनों लैंग्वेज में आपको मेरे, मेरे नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। और ये फ्री ऑफ कॉस्ट रहेंगे, कोई चार्जेस मैं फ़िलहाल नहीं ले रही हूँ आपसे, फ़िलहाल के मैं कोई चार्जेस नहीं लेती हूँ, ठीक है। और सेकंड थिंग कि आ, मेरी क्या क्वालिफ़िकेशन है, क्योंकि ये क्वेश्चन ये भी पूछा जा रहा है कि मेरी क्वालिफ़िकेशन क्या है। तो मैं मास्टर्स हूँ काउंसलिंग साइकोलॉजी में, ठीक है। काउंसलिंग साइकोलॉजी में मास्टर्स हूँ और मैं सी डी पी पढ़ाती हूँ, ठीक है।
चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी पढ़ाती हूँ मैं कोचिंग सेंटर्स में। और इसके अलावा मैं साइंस पढ़ाती हूँ, जनरल साइंस, ठीक है, टेंथ लेवल तक की साइंस पढ़ाती हूँ। टेंथ लेवल तक की साइंस इसलिए पढ़ाती हूँ क्योंकि मैं अपने सब्जेक्ट में मास्टर्स नहीं हूँ, एमएससी नहीं हूँ मैं, इसलिए मैं टेंथ लेवल तक की साइंस पढ़ाती हूँ। चाहे वो बच्चों को ट्यूशन्स की होगी या फिर आपके जो स्टेट लेवल के एग्ज़ाम होती है, H P TET, H P police, H P patwari या फिर आपका एच पी आर्मी का जो होता है, मतलब आर्मी का जो टेस्ट होता है, तो उस उन सारे बैचेस को, एच पी एस एस सी, उन सारे बैचेस को मैं जनरल साइंस पढ़ाती हूँ जो टेंथ लेवल तक की होती है, ठीक है। होपफुली आपका डाउट क्लियर हुआ होगा। hptet आंसर्स की कब तक आएगी? तो देखिए hptet जो है वो जिनका पहली बार है उनके लिए है ये, शायद उनको नहीं पता है। एक प्रोविजनल आंसर की इशू करता है एचपी बोर्ड, दूसरा आता है ऑफिशियल आंसर की इशू करता है, ठीक है। प्रोविजनल आंसर की दस दिन के बाद इशू होती है आपके एग्ज़ाम के, ठीक है, और ऑफिशियल आंसर की तीस दिन के बाद इशू होती है एग्ज़ाम के। तो जो प्रोविजनल आंसर की है, अगर उसमें कोई क्वेश्चन आपको गलत लगता है तो आप उस क्वेश्चन में ऑब्जेक्शन करोगे और आपका ऑब्जेक्शन अगर एचपी बोर्ड को सही कंसिडर किया जाता है तो उस आंसर को ऑफिशियल आंसर की में चेंज किया जाता है, ठीक है। उस क्वेश्चन को ऑफिशियल आंसर की में चेंज किया जाता है। और ऑफिशियल आंसर की या तो कई बार जो है वो आ, मतलब रिजल्ट के एक दिन पहले आती है और कई दिन बाद जो है वो रिजल्ट के सेम डे भी आपके ऑफिशियल आंसर की आती है, ठीक है। तो प्रोविजनल आंसर की होपफुली जो है वो ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी सेवन, मतलब आपको दिसंबर में इकतीस से पहले देखने को मिल जाएगी, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन तक आप लगा सकते हो कि आपकी प्रोविजनल आंसर की बोर्ड की तरफ से इशू कर दी जाएगी, ठीक है। तो ये था। हाँ, एक क्वेश्चन मेरा आ, एक स्टूडेंट ने पूछा था इंस्टाग्राम पे, तो उनका क्वेश्चन ये था कि आ, मतलब जो पंजाब स्टेट के हैं क्या वो भी आपके hptet के लिए अप्लाई कर सकते हैं? तो डियर, मुझे आपके क्वेश्चन का आंसर नहीं मिला, बट मेरे हिसाब से शायद से hptet के लिए ऐसा है कि आपके पास जो है वो या तो ट्वेल्थ आपकी एचपी बोर्ड से होनी चाहिए या फिर आपके पास hptet हिमाचल प्रदेश का बोनाफाइड सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। ये शायद से एलिजिबिलिटीज़ हैं, शायद मुझे कंफर्म नहीं है। अगर किसी को इस टॉपिक के रिगार्डिंग पता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्योंकि शायद उनको इस इनकी बहुत मतलब इस हेल्प की, एक स्टूडेंट की हेल्प अगर कर रहे हो आप तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना कि क्या जो है वो पंजाब वाले स्टूडेंट्स के लिए क्या टर्म्स एंड कंडीशंस रखी हैं बोर्ड ने, ठीक है। क्योंकि मुझे इसका आंसर नहीं मिला। इवन तक कि जो आपकी प्रोस्पेक्टस निकाला था आपके एचपी बोर्ड ने, मैंने पूरा प्रोस्पेक्टस चेक कर लिया hptet के लिए, लेकिन कहीं भी स्टिल मुझे इससे रिगार्डिंग कोई भी गाइडलाइंस नहीं दिखी, तो इसीलिए आपका क्वेश्चन जो है वो स्टिल मैं आंसर नहीं कर रही हूँ, ठीक है। सो होपफुली जो क्वेश्चंस हैं आपके वो क्लियर हुए होंगे, ठीक है। एंड नेक्स्ट जो है वो आपका hptet के लिए साइकोलॉजी हम लोग रेगुलर शुरू करेंगे, आपका जो रिज़ल्ट आएगा उसके बाद ही, होपफुली हो भी सकता है रिज़ल्ट से पहले भी शुरू कर दें, लेकिन मोस्टली चांसेस है रिज़ल्ट के बाद ही शुरू करेंगे हम लोग, ठीक है।
तो प्लीज़ बने रहिएगा चैनल पे और इसके साथ ही चैनल अच्छा लग रहा है, वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड स्पेशली सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को ताकि हमारी जो फैमिली है वो ज़्यादा इंक्रीज़ हो सके, ठीक है। Thank you so much.